Good morning all of you dear children. कक्षा बारह जीव विज्ञान चैप्टर थ्री ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंतर्गत अगला टॉपिक है युग्मक जनन, गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस दो शब्दों से मिलकर बना है, युग्मक प्लस जनन यानी गैमीट प्लस जेनेसिस या जनरेशन। तो गैमीट का मतलब युग्मक और जेनेसिस का मतलब जनन, जर्मिनेशन से है। तो युग्मकों के जनन की क्रिया ही युग्मक जनन है, यानी युग्मकों का निर्माण जो है युग्मक जनन है। तो युग्मक जनन की क्रिया में सबसे पहले हम मनुष्य की बात कर रहे हैं। मनुष्य में जनद होते हैं, गोनट्स होते हैं, और ये जनद है क्या? वृषण, जिसको टेस्टेस कहते हैं, वृषण, और दूसरा इसमें ओवरी, जिसको अंडाशय कहते हैं। यानी टेस्टिस और ओवरीज दोनों लैंगिक जनन की एक इकाई है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक इकाई है, जिसे गोनट्स कहा जाता है। और इन गोनट्सों से, इन जनदों से वृषण और अंडाशय जो इकाई है, वृषण से शुक्राणु, यानी इसमें जो होता है शुक्राणु स्पर्म, और इनसे अंडाणु यानी ओयम का निर्माण होता है। तो कहने का मतलब है युग्मक जनन की बात हम सबसे पहले इसकी परिभाषा द्वारा करते हैं कि युग्मक जनन है क्या बेटा, ये प्रक्रिया कैसे संपन्न होती है। तो युग्मक जनन की परिभाषा है कि जनदों, जनद का मतलब वृषण और अंडाशय, जनदों में जनन या जननिक एपिथेलियम की कोशिकाओं से युग्मक कोशिकाओं के बनने की क्रिया, यानी जनदों में जननिक एपिथेलियम की कोशिकाओं से युग्मक कोशिकाओं के बनने व निर्माण की जो क्रिया होती है, इसे ही युग्मक जनन गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है। अब बात यह है जनन की मतलब जैसे वृषण में शुक्राणुओं का निर्माण, यानी नर युग्मक, नर युग्मक कोशिका, और वृषण यानी अंडाशय, अंडाशय में ओवरीज में अंडाणु अर्थात ओवम का निर्माण अर्थात मादा युग्मक कोशिकाएं, इन दोनों कोशिकाओं के निर्माण की क्रिया ही युग्मक जनन कहलाती है। या दूसरी परिभाषा इसकी है कि वृषण तथा अंडाशयों की कोशिकाओं से, वृषण तथा अंडाशयों की कोशिकाओं से क्रमशः शुक्राणुओं और अंडाणुओं यानी स्पर्म और ओवम की बनने की क्रिया, शुक्राणु और अंडाणुओं की बनने की क्रिया, इस क्रिया को ही कहा जाता है युग्मक जनन। हाँ, तो युग्मक जनन जो है यानी युग्मकों में क्या होता है, गुणसूत्रों की संख्या आगुणित होती है, गुणसूत्रों की संख्या आगुणित होती है और युग्मक जनन की क्रिया जो है विशेष प्रकार के विभाजन अर्थात अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप संपन्न होती है। यानी युग्मक जनन की क्रिया में युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है, आगुणित होती है, आगुणित, हेप्लाइड, हेप्लाइड होती है, आगुणित होती है। जैसे मान लीजिए कि स्पर्म है तो इस स्पर्म में क्या होगा, हेप्लाइड क्रोमोसोम्स होते हैं, हेप्लाइड क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी आगुणित है। ओवम है, इसमें भी हेप्लाइड कंडीशन होती है, अर्थात एन प्लस एन जब मिलते हैं तो क्या होता है, द्विगुणित अवस्था आती है, डिप्लाइड हो जाता है। और ये जनन की प्रक्रिया है, यानी जब दो युग्मकों का क्या होगा, आपस में संलयन या समेकन होता है, फ्यूजन होता है, तो इसके पश्चात क्या होता है, यानी द्विगुणित तो डिप्लाइड कंडीशन आती है, द्विगुणित अवस्था आती है और इस अवस्था में जनन की प्रक्रिया यदि संपन्न हो जाती है और इससे इस गैमेट, इस जाइगोट से यानी एम्ब्रियो फॉर्मेशन होता है और एम्ब्रियो फॉर्मेशन के पश्चात ही नए शिशु का निर्माण होता है। तो प्यारे बच्चों, अब इसके बाद ये आता है कि युग्मक जनन की क्रिया में युग्मक कोशिकाएं कौन-कौन सी हैं और कैसे होती हैं। तो अगला इसमें आ गया टॉपिक युग्मक कोशिकाएं। युग्मक कोशिकाएं, गैमीट सेल्स या गैमीट्स। देखिए, लैंगिक जनन में <clears throat> विशेष करके दो प्रकार की लैंगिक कोशिकाएं होती हैं। यानी लैंगिक जनन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है, इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में रिप्रोडक्शन इसमें विशेष प्रकार की दो युग्मक कोशिकाएं होती हैं या लैंगिक कोशिकाएं होती हैं। वृषणों में बनने वाली लैंगिक कोशिका यानी नर युग्मक कोशिका और अंडाशय में बनने वाली युग्मक कोशिका यानी मादा युग्मक कोशिका होती है, फीमेल गैमेट सेल्स होती है। और इन कोशिकाओं की जो है अगर देखा जाए तो दैहिक लक्षणों में ये कोशिकाएं काफ़ी भिन्न होती हैं, अर्थात दैहिक कोशिकाओं में बहुत अंतर होता है इन कोशिकाओं, इन युग्मक कोशिकाओं से। कारण ये है कि दैहिक कोशिकाएं जो होती हैं इनमें गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है, तेईस जोड़े होती हैं। प्रत्येक कोशिकाओं में जो होता है, यानी अगर देखा जाए तो गुणसूत्र की संख्या जो होती है इसमें तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं इसमें। और इन युग्मक कोशिकाओं के संलयन से ही, यानी नर और मादा युग्मक कोशिकाएं जो बन रही हैं इनके संलयन से ही यानी कि क्या, जाइगोट, जाइगोट का मतलब युग्मनज, युग्मनज यानी इस प्रकार की द्विगुणित, द्विगुणित कोशिका का निर्माण होता है, यानी डिप्लॉयड सेल, डिप्लॉयड इस सेल का जो है निर्माण होता है। और इसी के कंडीशन से आगे बढ़ने पर क्या होता है, यानी लैंगिक जनन की क्रिया संपन्न हो जाती, क्योंकि इनमें नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों कोशिकाएं अर्थात शुक्राणु और अंडाणु दोनों प्रकार की कोशिकाएं आपस में संलयन करती हैं और संलयन होने के पश्चात ही द्विगुणित यानी युग्मनज नामक कोशिका का निर्माण होता है। ऐसी क्रिया को निषेचन या लैंगिक जनन कहा जाता है। इसके बाद ये आता है कि युग्मक जनन की क्रिया युग्मक जनन की क्रिया जो होती है कई प्रवस्थाओं में पूर्ण होती है, लेकिन विशेष रूप से अगर देखा जाए तो युग्मक जनन की जो क्रिया है बेटा, इसमें तीन प्रवस्थाएं बताई गई हैं और इन तीन प्रवस्थाओं के नाम हैं। नंबर एक जो है, नंबर एक होता है युग्मक गुणन प्रवस्था। नंबर एक गुणन प्रवस्था, इसे मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन फेज कहते हैं बेटा। मल्टीप्लिकेशन फेज यानी गुणन अवस्था। इसमें युग्मक कोशिकाओं का एक दूसरे से क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है, गुणन होता है। गुणन करके संख्या में क्या करती हैं, वृद्धि करती हैं, हाँ, यानी संख्या में वृद्धि करती हैं। दूसरा नंबर होता है ग्रोथ, अर्थात वृद्धि प्रवस्था होता है। ग्रोथ, वृद्धि प्रवस्था यानी ग्रोथ, ग्रोथ फेज होता है बेटा। क्या लिख दिए, ग्रोथ फेज यानी कि जो युग्मक कोशिकाओं का मल्टीप्लिकेशन हुआ, गुणन हुआ, इनमें क्या होता है, कुछ परिवर्तन आती है और परिवर्तन आने से क्या होता है, ये कोशिकाएं आकार आकृति माप में भी क्या करती हैं, वृद्धि करती हैं, यानी वृद्धि प्रवस्था है। और तीसरी स्थिति होती है, तीसरी स्थिति है परिपक्वन अवस्था। परिपक्वन अवस्था या प्रवस्था कहते हैं, यानी maturation, maturation, maturation phase. Maturation phase का मतलब है युग्मकों का परिपक्वन, अर्थात ये जो युग्मक कोशिकाओं का निर्माण हुआ है, ये युग्मक कोशिकाएं क्या होती हैं, मैच्योर्ड हो जाती हैं, परिपक्व हो जाती हैं, वृद्धि विकास करके मल्टीप्लिकेशन करके जो है इसके पश्चात ये जो होती हैं यानी प्रजनन योग्य या लैंगिक जनन योग्य जो है एक रेडी हो जाती हैं, तैयार हो जाती हैं। और इसके पश्चात ही जो होता है ये यानी कि युग्मकों का संलयन होता है और युग्मक कोशिकाओं का संलयन और इसके पश्चात नई द्विगुणित यानी युग्मनज नामक कोशिका का निर्माण होता है। बेटा इसके आगे जो है यानी इन तीनों प्रवस्थाओं को हम अगले टर्न पर जो है स्पष्ट करेंगे और इन्हें जो है नोट्स बना करके लिख लीजिएगा। हम इसकी पीडीएफ आज या कल जो है आपके पास पहुंचा देंगे। धन्यवाद।